अज्जु भाई यानी टोटल गेमिंग इनको तो आप सारे लोग जानते हो लेकिन क्या आपकी मन में कभी ये सवाल हुआ है कि अज्जु भाई की आईडी में वी बैच क्यों नहीं है अगर आप गेम जीच जाते हो तो आपको जो बुया दिखाता है क्या आपको पता है कि इस बुया का असली मिनिंग क्या है क्या आपके मन में कभी ये सवाल हुआ है कि बहुत टाइम पहले जितने भी सरे यूटूबर है उनकी आईडी में आपको स्ट्रीमर बस देखने को मिल जाता था वीडियो को बिना स्कीप के हुए पुरा एंड तक देखना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते तो हमारा जो नामबर 5 मिस्ट्रेस फैक्ट है वो यह है कि आप लोगो फ्री फैर में जितने भी गन देखने को मिल जाएगा वो सारे रियल लाइफ में भी आपको देखने को मि मिलेगा तो चलो में आप लोगो उस गन की नाम बता देता हूँ तो जो आमारा पहला गान है उसे ट्रीटमेंट गान आपको रियल लाइफ में देखने को नहीं मिलेगा आप लोगे कमन चींज सोचो कि अगर आपका टीम मेट गेम में डेमेज हो जाता है तो आप उसको ट् दोकतर के पास ले जाओगे एंड उसका इलाज करवाऊगे लेकिन अप इसके बदले में आपको दुस्तों का इलाज ना करवा के तो बेचरा गान की गोली से मर जाएगा तो इससे ये प्रूब होता है कि टीमिन गान के साथ और लाइफ का कोई लिंक ही नहीं है ने यह गे देखी आप जो प्लाज्मा की तरह चार्ज होती है एल्ड एसे ही प्लाज़्मा की तरह दिखती यह तो कि इस मैं भी बाता हूँ मुवी में जो सरी चीज दिखा जाता ही आसाब ह्या नहीं हुता तो यह प्लाज्मा गाण के साथ आप भी reality का कोई link नहीं है एंड यह एक पूरा unreal fact है तो number 3 में जो gun आते उसका नाम है cg-15 एंड यह cg-15 gun भी आपको real life में देखने को नहीं मिलेगा तो इस game में basically क्या होता है cg-15 gun की scope on करके आप इस gun को charge कर सकते हो अगर आप इस charge gun से enemy को damage दोगे तो ज़्यादा damage पड़ेगा लेकिन guys real life में आप कोई भी gun को scope on करके रख दोगे और वो तो बिलकुल भी charge नहीं होगा और अगर आप उस gun से enemy को मारोगे तो वो बिलकुल भी extra damage नहीं होगा तो यह gun पुरा एक unreal gun है और इसके साथ reality का कोई भी link नहीं है तो हमारा जो number 4 gun है वो है shield gun और यह shield gun आपनों को बस game में training ground में देखने को मिल जाएगा इस gun में basically क्या होता है आप जब gun की scope on करते हो तो आपकी gun के सामने एक shield type का बंड जाता है लेकिन real life में guys आप कोई भी gun की सामने जब आपका scope open करोगे तो आपके सामने कोई भी shield नहीं बानता है तो यह भी एक पुरा unreal fact है तो हमारा जो number 5 and last gun है यह सुनने के बाद आप पुरा shock हो जाओगे यह मैं guarantee देता हूँ तो गैस हमारा जो last gun है वो है M8 to be and M8 to be एक sniper गान है जो game में कुछी दिन पहले याड़ हुआ है तो इस gun आप और real में देखने को नहीं मिलेगा इस gun के साथ game में क्या होता है जब आप glowal में गोली मरते हो तो गोली glowal के अंदर से जाके enemy को damage देता है लेकिन real life में ऐसा कोई भी gun नहीं है जो ऐसे कोई glowal की जाएसे चीज को भेद करके अंदर जाके enemy को damage देता है verified यानि जो blue tick देखने को क्यों नहीं मिलता ऐसे और भी बहुत सारे छोटे वरी creator है लाइक two side gamer AS gaming ऐसे बहुत सारी लोगे जिनके आपको profile में ऐसे blue tick यानि verified बैस देखने को मिल जाएगा लेकिन total gaming हमारा इंडिया का top one gaming यूटूबर है जिनकी profile में आपको अभी भी blue tick देख आरे हमारी अज्यू भाई उसने अभी तक अपना face reveal नहीं किया तो इंस्टाग्राम में basically क्या होता है आपको अपना blue tick मिलने के लिए आपको अपना face reveal करना जरूरी होता है तो इसलिए आपस तक total gaming को इंस्टाग्राम में verified batch नहीं मिला तो future में ये भी हो सकता है कि total gaming को verified batch मि जाए बीना आपने face reveal किये तो चले आगे बढ़ते हमारा next mister fact की तरफ हमारा number three mister fact है कि game की last में आपको जो बुया देखने को मिलता है क्या आपको पता है कि इसका असली मिनिंग क्या है ये बुया का असली मिनिंग ये है कि आप अगर कुछ चीज जीत जाते हो या आप बहु ये बैसिकली एक फ्रेंच ओर्ड है और फ्रांस में ये वर्ड बहुत ज्यादा ये फ्रांस में आगर आप कोई भी गेम लाइक क्रिकेट फुटबाल एंड कोई भी मोबाइल गेम या पीसी गेम अगर जीत जाते हो और अगर आप एक हिस्टोरी क्रेट करते हो तो उहां प को भी बैस देखने को मिलता था लेकिन अबब एक टाइम में आप लोगो को इदे में इस्ट्रिमार में विच्श लोगय घ्काइब तब हमारी इंडियान reckless कमयटी में थोड़ा कंट्रवर्सी टाइप काates हो गया था इसके लिए गेरेना वह बैस तो हटा दिया एंड इसका और एक भी रिजन है कि जब यूटुबर की आईडी में स्टीमर बैस मिलता था एंड इस्पोट्स प्लेयर की आईडी में वेरिफाइट बैस मिलता था तब वह लोग क्या करते थे अगर कोई भी प्लेयर ज चले आदा था तो गेरेना इस कंट्रवर्स को खतम करने के लिए एंड यह आनफियर वेरिफाइट बैस लेने की टेकनिक को खतम करने के लिए उसने यूटुबर की आईडी से स्टीमर बैस अटकी वहां पे वेरिफाइट बैस दे दिया और जो लोगी स्पोट्स खेलते उ बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है एंड यह है कि आज्जू भाई यानि टोटल गेमिंग उसकी आईडी में आप लोग को अभी तक जो भीवैच है वह देखने को क्यों नहीं मिलता ऐसे छोटे बारे और बहुत सरे क्रेटर है जिन लोग की आईडी में आपको और प्रिफर पर्टर प्रग्रम में नहीं है और फ्रीवैर प्रग्रम में यह पूर में आप तлекरिटर फरीबधार प्रटर्प्रान्र प्रटर त warfare होती रहता है तो अज्जू भाई उस ने अभी तक फ्रीवैर पार्टर प्रटराम में जान किया जैसे और आइड की वीडि वाला वीडियो को देखो एंड आगर आप रैंक पुश करके हिरोई जाना जाते हो ताप ये राइड वाला वीडियो को देखो तब तक के लिए बाई बाई